Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग एक हेल्थ केयर प्रोडक्ट की बिजनेस करने वाली कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर इस कंपनी की लास्ट 52 वीक की रिटर्न कैलकुलेट किया जाए तो वो अप्रॉक्सीमेटली 225% के आसपास की निकल के आ रही है। कंपनी प्रॉफिटेबल है and also this company is expected to give a good quarterly result in March quarter. इस कंपनी में 63% पैसा जो है वो प्रोमोटर्स का लगा हुआ है। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट कवर करेंगे। So the first point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट टेक्निकल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोग बाई करके चल सकते हो एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है फॉर स्विंग ट्रेडिंग पर्पस। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए पहली पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइस यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, TGV sraac limited, sraac limited sorry. यहाँ पे कंपनी क्या करती है वो भी यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो। बेसिकली हेल्थ केयर प्रोडक्ट से रिलेटेड कामकाज करती है कंपनी। अगर कंपनी के बारे में आप लोगों को कोई भी चीज़ डिटेल में जानना है तो कंपनी के वेबसाइट में जाके आप लोग डेफिनेटली चेक कर सकते हो। कंपनी सिर्फ और सिर्फ बीएसई में लिस्टेड है। 863 करोड़ के आसपास की कंपनी की मार्केट कैप है। 12.7 की पी है, 9.3% है R O C E and 5.07% है return on equity. Last six months की रिटर्न 24% के आसपास है एंड लास्ट तीन साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो नेगेटिव है, negative by 1.21%। Book value से काफ़ी हाई में ट्रेड कर रही है और यहाँ पे अगर एक साल की अप्रॉक्सीमेट मैक्सिमम रिटर्न कैलकुलेट किया जाए तो वो 228.8% के आसपास के निकल के आ रही है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, फेस वैल्यू 10 की है एंड प्रोमोटर्स की होल्डिंग 0.3% प्लेज हो रखा है। अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो गाइस प्रोज में एक ही पॉइंट है और वो भी मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्कस कर दिया था। कॉन्स में अगर देखा जाए तो कंपनी प्रॉफिटेबल है लेकिन डिविडेंड पे नहीं करती है। लास्ट पाँच साल की सेल्स ग्रोथ एंड लास्ट तीन साल की रिटर्न ऑन इक्विटी काफ़ी कम है कंपनी की। अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, अगर सेल्स वाइज देखा जाए तो दिसंबर की क्वार्टर में कंपनी ने एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सेल्स दिखाई है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और अगर प्रॉफिट वाइज देखा जाए तो अगेन कंपनी ने एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग प्रॉफिट भी दिखाई है इन दिसंबर की क्वार्टर। 41 करोड़ के आसपास की प्रॉफिट शो किया है दिसंबर की क्वार्टर में, जो कि सितंबर की क्वार्टर से डबल से भी ज़्यादा है। और यहाँ पे अगर करंट टीटीएम में देखा जाए तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो करंट टीटीएम में भी कंपनी एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सेल्स दे रही है एंड उसके साथ साथ by the end of 2022 के फाइनेंशियल ईयर आप लोग 14 से 1500 करोड़ के आसपास की सेल्स एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. और अगर प्रॉफिट के बारे में डिस्कस करें तो आगे यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो कंपनी की जो हाईएस्ट प्रॉफिट है वो 68 करोड़ की है और करंट टीटीएम में इसके साथ मार्च क्वार्टरली भी क्वार्टरली की भी रिजल्ट ऐड होने वाली है। तो by the end of 2022 के फाइनेंशियल ईयर आप लोग 100 करोड़ के आसपास की क्लोजिंग प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. अगर बैलेंस शीट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी ने डेट के साथ साथ रिजर्व भी इंक्रीज किया जो कि काफ़ी सही है। और अभी भी अगर देखा जाए तो कंपनी की डेट है वो कंट्रोल डेट है, रिजर्व से काफ़ी कम डेट रहने वाली है कंपनी के पास। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, अगर तीन साल की कंपैरिजन में देखा जाए तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग इंक्रीज हुई है, डीआईएस की होल्डिंग कम हुई है एंड पब्लिक से माल उठाया गया है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पब्लिक का जो होल्डिंग है वो रिड्यूस हुआ है। अगर पब्लिक में देखा जाए तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो thirty six point five eight percent पैसा जो है वो हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर का ही लगा हुआ है, कोई भी बड़े रिटेलर का होल्डिंग यहाँ पे नहीं है। और डीआईएस में पॉइंट टू फोर परसेंट पैसा किसका लगा हुआ है वो यहाँ पे मेंशन नहीं है, या तो फिर किस किस का लगा हुआ है वो भी यहाँ पे मेंशन नहीं है। प्रोमोटर्स में अगर देखा जाए तो काफ़ी सारे प्रोमोटर्स है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्रोमोटर्स में कौन कौन है। अभी कंक्लूजन पे आते हैं कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Short term के लिए काफ़ी एक बेहतरीन कंपनी रहने वाली है। कंपनी एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे सकती है by the end of April 2022, क्योंकि देखो company is expected to give a good quarterly result and company अपने ऑल टाइम हाई 52 वीक हाई नहीं ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करे, तो अगर जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है उतना प्रॉफिट अगर कंपनी शो कर देते तो अपने न्यू 52 वीक हाई के साथ साथ एक ऑल टाइम ब्रेकआउट भी देने वाला है। और अगर एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता है तो बहुत ही सही गेन आप लोगों को मिल जाएगा फ्रॉम दिस कंपनी. तो इसीलिए मैं यही बोलूँगा शॉर्ट टर्म के लिए आप लोग डेफिनेटली बाई करके चल सकते हो, लेकिन अपने खुद के रिसर्च ऐड करने के बाद एंड फाइनेंशियल एडवाइज़र से कांटेक्ट करने के बाद, ठीक है। और रही बात लॉन्ग टाइम के लिए, लॉन्ग टाइम के लिए आप लोग इस कंपनी को कंसिडर करके चल सकते हो। रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन मैं यही बोलूँगा आप लोग कंसिडर करके चल सकते हो इस कंपनी को for long term investment purpose. तो गाइज़ ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि फ्राइडे के दिन इस कंपनी में कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ था। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं बीएसई के वेबसाइट पे और ये कंपनी जो है वो बीएसई के ग्रुप एक्स में लिस्टेड है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो अभी डिलीवरी परसेंटेज भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो गाइज़ कंपनी की जो डिलीवरी परसेंटेज है वो 82.12% के आसपास के निकल के आ रही है, मतलब वॉल्यूम की जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड मेजोरिटी ऑफ द लोग जो है इस कंपनी में अभी पोजीशन बना रहा है। सिर्फ और सिर्फ कुछ ही क्वांटिटी में इंट्राडे ट्रेड लिया गया है, एक लाख से भी कम क्वांटिटी में इंट्राडे ट्रेड लिया गया है फ्राइडे के दिन। लोग अभी पोजीशन बनाने में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और हो भी क्यों ना, कंपनी बहुत ही सही परफॉर्म करने वाली है in March quarter and all time high के आसपास ट्रेड करे, तो इसीलिए लोग पोजीशन बना रहे हैं इस कंपनी में, क्या पता बढ़िया रिटर्न मिल जाए फ्रॉम दिस कंपनी. तो गाइस अभी हम लोग को ये चेक करना है कि जो ओवरऑल वॉल्यूम निकल के आई है, क्या ये कंपनी की एवरेज वॉल्यूम है, एवरेज से ज़्यादा है या एवरेज से कम, और ये हम लोग को पता चलेगा बीएसई के डेली चार्ट पे। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए बीएसई के डेली चार्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि वॉल्यूम का क्या सीन है एंड उसके साथ साथ हम लोग स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं बीएसई के डेली चार्ट पे। अगर कल के बारे में डिस्कस करें तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते, सॉरी अगर फ्राइडे के बारे में डिस्कस करें तो फ्राइडे कंपनी 2.61% अप था, अस्सी रुपये के आसपास कंपनी अभी ट्रेड कर रही है और ये कंपनी एक हायर हाइस का पैटर्न बना रही है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। कुछ दिन पहले अपने लास्ट 52 वीक हाई का ब्रेकआउट हुआ है एंड उसके साथ साथ अभी एक न्यू 52 वीक हाई भी कंपनी ने फ्राइडे के दिन ही टच किया है। और जैसे कि मैं बोल रहा था कंपनी एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट देने वाली है, वो लेवल्स आप लोग यहाँ पे साफ देख सकते हो। ये जो आप लोग को लेवल दिख रहा है 87 88 का, ये एक मल्टी ईयर, मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ, ये है कंपनी की all time high almost 89 to 90 के रेंज की, ठीक है। और अगर वॉल्यूम के बारे में डिस्कस करें तो ज़बरदस्त बाइंग हुई है और इसकी जो स्ट्रेंथ है, वॉल्यूम की जो स्ट्रेंथ है वो भी काफ़ी सही है और यहाँ पे काफ़ी सही वॉल्यूम बिल्डअप भी देखने को मिल रहा है हम लोगों को। काफ़ी सही वॉल्यूम बिल्डअप है, तो मुझे लग रहा है कि कंपनी मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे देगी। अभी ये डिस्कस कर लेते हैं कि आप लोगों को ट्रेड कैसे लेना है। देखो अगर मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे देती है तो ही ट्रेड लेना है। अगर नब्बे रुपये के ऊपर ये कंपनी डेली कैंडल पे क्लोजिंग कर देती है तो आप लोग ट्रेड ले सकते हो for the first target of hundred rupees, क्योंकि हंड्रेड रुपीज़ का जो टारगेट है वो एक साइकोलॉजिकल लेवल निकल के आ रही है और अगर हंड्रेड रुपीज़ की टारगेट उड़ा देती है तो एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस का होगा सेकंड टारगेट, थर्ड टारगेट होगा डेढ़ सौ के लेवल का। ये सभी के सभी साइकोलॉजिकल टारगेट है, साइकोलॉजिकल टारगेट्स है इस कम टारगेट्स है इस कंपनी के लिए, ठीक है गाइस। यहाँ पे इसके ब्रेकआउट होने पे आप लोगों को ट्रेड लेना और अगर बाई चांस किसी भी रीजन के वजह से यहाँ से रिजेक्शन फेस करके अगर नीचे गिर जाती है तो wait for the bounce back from this level, from the level of 73 या 72। तो आफ्टर बाउंस बैक कंफर्मेशन आप लोग बाई करके चल सकते हो for the target of 88, 89 to 90, मतलब ये एक रेंज के लिए 88 टू 90 के रेंज के लिए बाई करके आप लोग चल सकते हो। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, thanks for watching. और गाइज अगर आप लोग के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.